ICAI का important announcement CA exam May June 23 student के लिए ये अनाउंसमेंट है मल्टी पेमेंट से related. Student exam form fill करने में चाहे वो CA foundation का स्टूडेंट हो, इंटरमीडिएट या फाइनल का स्टूडेंट, दो से तीन बार पेमेंट कर दी। इसके बाद कंटिन्यूअस मुझसे डाउट पूछते रहते हैं कब तक फी रिफंड होगा, इसके बारे में अपडेट कीजिए, मल्टी पेमेंट गाइडलाइन क्या है, इसके बारे में पूरा डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। कब तक आप लोगों का फ़ी रिफंड किया जाएगा इसके बारे में भी बताएंगे, तो वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा सीए स्टूडेंट के साथ या सीए के व्हाट्सअप या टेलीग्राम ग्रुप में। अगर आप लोग इस वीडियो को शेयर कर दोगे तो काफ़ी सारे सीए स्टूडेंट को जिनको डाउट हो रहा था उनका डाउट क्लियर हो जाएगा। अगर आप ये वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो प्लीज़ सारे स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जल्दी हम लोग का फैमिली मेंबर दो लाख कंप्लीट करने वाला है। अगर आप लोग ये वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हो तो प्लीज़ फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कीजिएगा। फेसबुक पेज का फॉलो करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो लोग भी फेसबुक यूज करते हैं प्लीज़ Chartered Studies को फेसबुक पेज पे फॉलो कर लीजिएगा। अगर जो लोग यूज नहीं करते अकाउंट बनाने का ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले चलना पड़ेगा ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो चलिए चलते हैं ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे। गाइडलाइन बताने से पहले छोटा सा अपडेट कर दे रहे हैं क्योंकि मुझे पता है इस वीडियो में इसके रिलेटेड डाउट आ सकता है, तो वो डाउट इस वीडियो में मैं क्लियर कर दे रहा हूँ। ये डाउट अभी भी आ रहा, हो सकता है एक मंथ बाद भी मेरे पास ऐसा डाउट आएगा, तो इसीलिए मैं इस वीडियो में क्लियर कर दे रहा हूँ। CA foundation intermediate final May June 23 का एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है थर्ड फरवरी 2023 से, और आखिरी डेट रहेगा विदाउट लेट फाइन 24 फरवरी 2023। विथ लेट फाइन आप लोग थर्ड मार्च 2023 तक एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो। क्वेश्चन आ सकता है CA foundation June 23 का एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, CA Intermediate May 23 का एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, सीए फाइनल मई 23 का एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, सीए डायरेक्ट एंट्री का एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना। सारे टॉपिक पे ये चैनल ने डिटेल वीडियो बना रखा है, सारे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रिक्वेस्ट करेंगे सारे स्टूडेंट से वीडियो को देख के ही आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कीजिएगा। एग्जाम फॉर्म फिल करते समय दो तीन बार पेमेंट हो जाता है तो प्लीज़ आप लोग घबराइएगा नहीं। टेक्निकल ग्लिच के कारण या मल्टी पेमेंट हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप लोगों का पैसा को रिफंड किया जाएगा, चाहे आप फाउंडेशन का स्टूडेंट हो, इंटरमीडिएट या फाइनल का एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हो। अब जान लेते हैं क्या है गाइडलाइन। सबसे पहले बताएंगे फाउंडेशन के बारे में, इसके बाद बताएंगे इंटरमीडिएट के बारे में और लास्ट में बात करेंगे सीए फाइनल के बारे में। किसी भी रीजन से डबल पेमेंट या मल्टी पेमेंट हो जाता है ट्रांजैक्शन फेल्ड के कारण,
तो ऑटोमेटिक फी को रिफंड कर दिया जाता है within the days of the last day of submission of exam application form. तो आप लोगों को टेंशन लेने का ज़रूरत ही नहीं है, पैसा को रिफंड कर दिया जाएगा। अगर रिफंड नहीं होता है तो आप विद इन 45 डेज फाउंडेशन का स्टूडेंट इस मेल आईडी पे आप लोग मेल करोगे।
इंटरमीडिएट एंड फाइनल स्टूडेंट के लिए भी सेम गाइडलाइन है, लेकिन मेल आईडी चेंज है। इंटरमीडिएट का स्टूडेंट अगर मेल करना पड़ेगा तो ये आपके स्क्रीन पे मेल आईडी शो कर, इस मेल आईडी पे आपको मेल करना। और अगर फाइनल का स्टूडेंट मेल करेंगे तो कौन से मेल आईडी पे आप लोगों के स्क्रीन पे शो कर रहा है, इसी मेल आईडी पे आपको मेल करना पड़ेगा। बाकी टेंशन ना लो, पैसा को रिफंड कर दिया जाएगा। और हाँ, हो सके तो बैंक में भी एक बार बात कर लेना। आपके मन में कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए thank you so much. और चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए।
अपडेट कर देना Chartered Studies test series के बारे में। तो CA foundation June 23 test series में enrollment बंद हो चुका है।
इस बैच के लिए न्यू बैच मार्च में आएगा तो उसमें आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा CA Foundation के स्टूडेंट, वो भी मैं यूट्यूब वीडियो के थ्रू आपको अपडेट कर दूंगा। CA Intermediate May 23 prime batch के में अभी भी enrollment स्टार्ट है। रजिस्ट्रेशन करने का इसमें आखिरी डेट है 20 फरवरी 2023। तो अभी भी 40% का discount चल रहा है। New40 कोड यूज करोगे CA Intermediate का Chartered Studies का टेस्ट सीरीज लेने के लिए तो आपको 40% का discount मिल जाएगा। CA Intermediate test series पे मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी एडिशनल डाउट हो तो आपके स्क्रीन पे व्हाट्सअप नंबर शो कर रहा है, आप चाहो तो व्हाट्सअप कर सकते हो या कॉल करके बातें कर सकते हो। सिर्फ टेस्ट सीरीज के रिगार्डिंग टेस्ट सीरीज में enrollment करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया, उस लिंक पे क्लिक करके आप टेस्ट सीरीज को परचेज कर सकते हो। अकेडमी पे fast track batch Mahabali batch start हो चुका है CA Foundation June 23 स्टूडेंट के लिए। यहाँ पे आपको पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। 10 फरवरी से बैच स्टार्ट हुआ। यहाँ पे दोनों ऑप्शन है, आप चाहो तो लाइव लेक्चर भी देख सकते हो या रिकॉर्डेड फैसिलिटी भी अवेलेबल, अनलिमिटेड व्यूज है यहाँ पे। अभी 20% का discount मिल रहा है तो आपको कोड यूज करना है Chartered Studies 10 coupon code. अगर आप Chartered Studies 10 coupon code use करते हो तो ओवरऑल आपको 30% का discount मिल जाएगा। इसके लिए करना क्या होगा, सबसे पहले प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। इसके बाद जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप इजीली ले सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। अनअकैडमी पे CA Intermediate ग्रुप 1 का बैचेज स्टार्ट हो चुका है, तो आप लोग जल्द से जल्द सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। बम्पर सेविंग हो सकता है 10 फरवरी से लेकर के 15 फरवरी के बीच में अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो। यहाँ पे भी पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। सब्सक्रिप्शन लेते समय Chartered Studies 10 coupon code जरूर यूज करें। ज़्यादा जानकारी के लिए एक बार फिर से बोले डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना।